फाइनेंशियल ईयर 2024 में भी एसयूवीज का डंका लगातार बज रहा है। कई सारी एसयूवीज तो ऐसी हैं जो नई लॉन्च होने के बावजूद भी टॉप सेलिंग में जगह बनाने में कामयाब हो गई हैं। इसके अलावा बजट सेगमेंट आप देखोगे लगभग 20 लाख रुपए से नीचे वाला, तो वहाँ पर सारी एसयूवीज वो हैं जो टॉप सेलर बन जा रही हैं। यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 15 बेस्ट सेलिंग एसयूवीज के बारे में जो फाइनेंशियल ईयर 2024 में सबसे ज़्यादा बिकी हैं। 15 पोजीशन पर महिंद्रा की X U V three double O तिरपन हज़ार नौ सौ बासठ यूनिट्स बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2024 में। X U V three double O को अपडेट मिलने वाले हैं इसी महीने अप्रैल 2024 में, लेकिन जो वेरिएंट अब तक अवेलेबल है उसकी प्राइस सात लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और चौदह लाख छिहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद महिंद्रा की थार 14 पोजीशन पर पैंसठ हज़ार दो सौ छियालीस यूनिट्स बिके हैं इसके और एक life style off roader SUV है। इसका एक 5 डोर वर्जन लॉन्च किया जाना है इसी साल और उसकी टेस्टिंग फिलहाल तो चल रही है, अनाउंसमेंट की जाएगी बहुत जल्द। एक्स शोरूम प्राइस शुरू होती है थार की ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार रुपये से और सत्रह लाख साठ हज़ार रुपये तक जाती है। अभी बीते महीने ही इसकी प्राइसेस को स्लाइटली बढ़ा दिया गया है। 13 पोजीशन पर Hyundai Exter इकहत्तर हज़ार तीन सौ एक यूनिट बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2024 में। Hyundai Exter भी लॉन्च हो जाने के बाद से ही काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। इसका टॉप वेरिएंट ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, साथ ही साथ ये कंप्लीट पैकेज आपको मिल जाता है। छः लाख तेरह हज़ार रुपये से इसकी प्राइस शुरू होती है और दस लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद Mahindra X U V seven double O twelfth position पर उनासी हज़ार तीन सौ अट्ठानवे यूनिट्स के साथ में। Mahindra X U V seven double O five और सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन में आती है। वैसे भी ये टॉप 25 में भी जगह बनाने में कामयाब होती है और एसयूवीज में तो काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। स्टार्टिंग में काफ़ी तगड़ा वेटिंग पीरियड इस पर मिलता था, लेकिन अब स्लाइटली वेटिंग पीरियड काफ़ी कम हो गया है। तेरह लाख निन्यानवे हज़ार रुपये इसकी प्राइस शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए छब्बीस लाख निन्यानवे हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद किया सोनेट 11 पोजीशन पर इक्यासी हज़ार तीन सौ चौरासी यूनिट्स बिके हैं इसके और यहाँ पर ये टॉप सेलिंग एसयूवीज में जगह बनाने में भी कामयाब हो गई है। रिसेंटली एक अफोर्डेबल सनरूफ वाला वेरिएंट इसके बेस वेरिएंट के साथ लॉन्च किया गया है, जो कि सब फोर मीटर एसयूवी सेगमेंट में अभी तक इतना सस्ता किसी ने नहीं दिया है। सोनेट की प्राइस शुरू होती है सात लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से और टॉप वेरिएंट के लिए इसकी प्राइस पंद्रह लाख पिछहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद किया सेल्टॉस टेंथ पोजीशन पर एक लाख चार सौ तेईस यूनिट बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2024 में। इसी फाइनेंशियल ईयर में सोनेट और सेल्टॉस दोनों को ही बड़े अपडेट्स मिले हैं और अपडेट्स के बाद सेल्स और अच्छी हो गई है। सोनेट की प्राइस शुरू होती है दस लाख नब्बे हज़ार रुपये से और टॉप वेरिएंट के लिए इसकी प्राइस बीस लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद महिंद्रा की बोलेरो नाइन्थ पोजीशन पर एक लाख दस हज़ार आठ सौ इकतालीस यूनिट्स बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2024 में। बोलेरो की बात की जाए तो नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक इसकी प्राइस शुरू होती है, दस लाख इक्यानवे हज़ार रुपये तक जाती है। ये केवल डीजल वेरिएंट और केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है। वहीं इसका बोलेरो नियो वर्जन भी आता है, ये भी केवल डीजल वर्जन और मैनुअल ट्रांसमिशन में आता है। हालांकि ये ज़्यादा पावरफुल है एज कंपेयर टू बोलेरो।
यहाँ पर इसकी प्राइस शुरू होती है नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये से बारह लाख सोलह हज़ार रुपये तक जाती है। फिलहाल मार्केट में इसके चार वेरिएंट अवेलेबल हैं। इसके बाद Maruti Suzuki Grand Vitara eighth position पर एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ उनहत्तर यूनिट्स के साथ इस फाइनेंशियल ईयर में। ग्रैंड विटारा की बात की जाए तो बेस वेरिएंट में माइल्ड हाइब्रिड और टॉप वेरिएंट्स में यहाँ पर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड इंजन मिलता है, जो कि ज़्यादा फ्यूल इफिशिएंट है। और बात की जाए इसके प्राइजेस की तो दस लाख छिहत्तर हज़ार रुपये इसकी प्राइस शुरू होती है और उन्नीस लाख सत्तानवे हज़ार रुपये तक जाती है। हालांकि अप्रैल 2024 से काफ़ी सारे ब्रांड्स अपनी प्राइजेस को बढ़ाने वाले हैं, जिसकी जानकारी हम आपको संडे कार न्यूज़ में दे देंगे। इसके बाद Maruti Suzuki Fronx seventh position पर एक लाख चौंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस यूनिट के साथ में। फ्रॉन्क्स की भी सेल्स काफ़ी अच्छी हो रही है। लॉन्च हो जाने के बाद से ही इसको काफ़ी तगड़ा रिस्पॉन्स मिला है। फ्रॉन्क्स की बात की जाए तो सात लाख इक्यावन हज़ार रुपये तक प्राइस शुरू होती है और तेरह लाख तीन हज़ार रुपये तक जाती है। इसके बाद Hyundai Venue six position पर सब फोर मीटर एसयूवी है, एक लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पचानवे यूनिट बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2024 में। और इस फाइनेंशियल ईयर के स्टार्टिंग में ही नाइट एडिशन आपको देखने को मिला और भी कई सारे अपडेट्स इसको बैक टू बैक मिलते रहते हैं। एनलाइन वर्जन भी आता है इसका। वेन्यू की प्राइस सात लाख चौरानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और तेरह लाख अड़तालीस हज़ार रुपये तक जाती है। पांचवी सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवी है फाइनेंशियल ईयर 2024 की स्कॉर्पियो एक लाख इकतालीस हज़ार चार सौ बासठ यूनिट्स के साथ में। स्कॉर्पियो की बात की जाए तो ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसिंग में आने वाली एक सेवन सीटर एसयूवी है। स्कॉर्पियो केवल डीजल वर्जन में आती है, केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में, जिसकी प्राइस तेरह लाख उनसठ हज़ार रुपये से शुरू होती है और सत्रह लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक जाती है। इसके अलावा महिंद्रा की स्कॉर्पियो एन भी आती है, जो काफ़ी प्रीमियम है। यहाँ पर आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शन मिलते हैं, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशंस के ऑप्शन भी मिल जाते हैं। स्कॉर्पियो एन की प्राइस तेरह लाख साठ हज़ार रुपये से शुरू होती है, चौबीस लाख चौवन हज़ार रुपये तक जाती है। रिसेंटली एक अफोर्डेबल टॉप वेरिएंट लॉन्च किया गया है जेड एट सेलेक्ट, जो काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट यहाँ पर इसका साबित हो रहा है। चौथी सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवी रही फाइनेंशियल ईयर 2024 की क्रेटा, एक लाख बासठ हज़ार सात सौ तिहत्तर यूनिट्स बिके हैं इसके। और 2024 में इसको अपडेट मिले हैं, फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च किया गया है। इससे पहले भी सेल्स अच्छी हो रही थी और फेसलिफ्ट वर्जन के बाद सेल्स काफ़ी बूस्ट हुई है। तगड़ी बुकिंग्स मिल चुकी हैं, एक लाख प्लस बुकिंग है अभी इसकी और स्लाइटली वेटिंग पीरियड भी आपको इस पर देखने को मिल रहा है। क्रेटा में आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं। ग्यारह लाख रुपए से प्राइस शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए बीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये तक जाती है। थर्ड पोजीशन पर मारुति सुजुकी Brezza एक लाख उनहत्तर हज़ार आठ सौ छियानवे यूनिट बिके हैं इस सब फोर मीटर एसयूवी के। Brezza में आपको केवल पेट्रोल इंजन का ही ऑप्शन मिलता है, सीएनजी ऑप्शन भी मिल जाता है इसमें। Brezza की प्राइस आठ लाख चौंतीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए चौदह लाख चौदह हज़ार रुपये तक जाती है।
सेकंड पोजीशन पर टाटा की पंच एक लाख सत्तर हज़ार छिहत्तर यूनिट बिके हैं और ये दूसरी सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवी बनी फाइनेंशियल ईयर 2024 की। टाटा पंच की प्राइस छः लाख तेरह हज़ार रुपये से शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए दस लाख बीस हज़ार रुपये तक जाती है और साल 2025 में हो सकता है इसका फेसलिफ्ट वर्जन भी लॉन्च किया जाए जो पंच ईवी से इंस्पायर्ड रहने वाला है फ्रंट इसका डिज़ाइन। और नंबर वन पोजीशन पर आई इस फाइनेंशियल ईयर 2024 में टाटा की Nexon. एक लाख इकहत्तर हज़ार छः सौ सत्तानवे यूनिट्स बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2024 में। ये एक सौ मीटर एसयूवी है। यहाँ पर इसकी प्राइस आठ लाख पंद्रह हज़ार रुपये से शुरू होती है और टॉप वेरिएंट के लिए इसकी प्राइस जाती है पंद्रह लाख अस्सी हज़ार रुपये तक। इसमें सीएनजी वर्जन भी इस साल देखने को मिल सकता है और साथ ही साथ इसका एक इलेक्ट्रिक वर्जन भी आता है जिसकी प्राइस कुछ महीने पहले ही घटाई गई है। चौदह लाख उनचास हज़ार रुपये तक इसकी प्राइस शुरू होती है और उन्नीस लाख उनचास हज़ार रुपये तक जाती है। इससे पहले जो इसका प्री फेसलिफ्ट वर्जन आया करता था उसमें भी आपको पेट्रोल, डीजल और इलेक्ट्रिक के ऑप्शन मार्केट में मिल जाया करते थे।